खबर अज़ानी देहरा दुन से है जहां केदारनाथ प्रतिष्ठा रक्षा यात्रा पिछले दिनों कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष करण महारा के नित्रित्म में हरिद्वार के हर की पोड़ी से शुरू होकर केदारनाथ तक निकाली गई थी लेकिन बड़ा सवाल यह है कि कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष एवं तमाम बड़े नेता यह कह रहे थे कि यह राजनीतिक यात्रा नहीं है और ना ही राजनीतिक लाफ लेने के लिए यात्रा निकाली जा रही है वही अब इसके पोश्टी कॉंग्रेस की मुख्य प्रदेश प्रवक्ता गरिम माहरा दसोनी ने यह कहकर कर दी है कि अब केदारनाथ यूपी चुनाव की तारिक भी final हो गई है और कॉंग्रिस ने जो केदारनाथ प्रतिश्चा रक्षा यातरा पिछले दिनों निकाले थी इसका कही न कही लाब केदारनाथ उपचुनाव में भी देखने को मिलेगा तक जा सकती है और इसका ताजा उदारण कॉंग्रिस की मुख्य प्रदेश प्रवक्ता ने अपने बयान से जाहिर कर दिया है वही अब देखने वाली बात यह है चाहे बीजेपी हो या कॉंग्रिस दोनों ही सियासी पार्टियों केदारनाथ उपचुनाव को लेकर तैयारियों में लग गई है किस पार्टि को यात्रा और किस पार्टि को जनसनवाद से जनता का समर्थन मिलेगा यह आने वाली 23 नमवर बताएगी देहरादून से बीरोचीफ अवनिश गुपता की रिपोर्ट हमने शुरू से ही कहा था कि कॉंग्रेस की क्यादारनाथ परतिस्था रच्छा यात्रा केवल और केवल राजनितिक लाप के लिए है और राजनितिक लाप भी उनको नहीं मिल पाया पूरी तरह से उनकी यात्रा फ्लॉप रही थी आपस में कितनी उनकी जो है उस यात्र के दौरान मार पीठ हुई गाली ब्लोच हुई गुट बाजी हुई कितने वीडियो उनके जो है स्विंग पूल में हैशो राम करते हैं वाइरल हुए यह सब उत्रखंड की जनता ने देखा और हमारी उस बात पर अब कॉंग्रेस की प जो हम कह रहे थे वो सत्ते कह रहे थे मैं गरीमेजी का ब्यान सुन रहा था एक करफ तो उन्होंने इस सत्ते को स्विकार किया कि कॉंग्रेस को स्याक्रा को केवल और केवल राजितिक लाग के लिए निकाल नहीं थी दूसरी तरह को जूट का पुलिंदा भी बांध रही थ के दन आपकी जंता का बोव वंगो चुका है